आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, question यहाँ पर मुझे दिया हुआ है कि differentiate the following with respect to x cos inverse sine x. इसको मुझे विद रिस्पेक्ट टू एक्स क्या करना है, डिफरेंशिएट करना है। तो यहाँ पर मैं एक रूल देखता हूँ कि u डॉट वी रूल को अगर मैं इसको, इस किसी भी फंक्शन को डिफरेंशिएट करता हूँ तो इसको क्या लिख सकता हूँ, v को कांस्टेंट मानते हैं, u को डिफरेंशिएट करेंगे प्लस u को कांस्टेंट माना और v को डिफरेंशिएट किया। सिमिलरली यहाँ पर y की वैल्यू क्या दे रखी है, y की वैल्यू दी हुई है cos inverse sin x, right। तो dy by dx यानी कि इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा। अब इस केस के लिए हम क्या वो रूल लगा सकते हैं, नहीं लगा सकते। इस केस के लिए हमें दूसरा रूल लगाना पड़ेगा। क्या होगा वो, कोई भी फंक्शन इस फॉर्म में दिया हुआ है, सपोज f इस फॉर्म में दिया है कि g ऑफ u है, ठीक है, g ऑफ u दे रखा है वो फंक्शन, और आपको f डैश x निकालना है, यानी कि with respect to d x निकालना है। तो आप क्या करोगे, पहले उस फंक्शन को u के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करोगे, फिर उस u को x के रिस्पेक्ट में करोगे। For example it will be d y by d u into d u by d x. तो यहाँ से डी यू और डी यू कैंसिल हो जाता है, तो हमको क्या मिल जाएगा, d y by d x मिल जाएगा। यहाँ पर u क्या है, u है मेरा sin x, तो cos inverse, cos inverse x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, minus one upon root of one minus x square होता है। तो इसको हम लिख देते हैं माइनस क्या आ जाएगा, one upon root of one minus x की जगह पर u that is sine square x, ठीक है, इनटू अब d u by d x करना है। D u by d x मतलब साइन एक्स को डी एक्स के रिस्पेक्ट में जो हो जाता है कॉस एक्स, ये हो जाएगा मेरा minus one upon one minus sine square x. मुझे पता है कि sine square x plus cos square x ये हो जाता है वन, तो one minus sine square x क्या होगा, कॉस स्क्वायर एक्स, उसका रूट यानी कि cos x into cos x, तो ये क्या बन जाता है minus one d y by d x, value आ जाएगी मेरी minus one. Thank you so much for watching the video.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।